हेलो गाइस वेलकम टू आई एक्जाम भी फिर से एक बार आपका स्वागत है इस चैनल पर जिसका नाम है बैंक पी और जिसमें में आपको त्यारी कराते हैं सभी बैंकिंग एक्जाम की जैसे कि आप सभी जानते ही हैं हमारी के SBI PO में को लेकर यहीं सी पूरी सीधी चल रही है जिसमें आपको करा रहे हैं में लेवल की क्योशन जो के टारगेट करते हुए है SBI PO को आज किस वीडियो में हम डिसकस करेंगे reasoning reasoning में हम डिसकस करेंगे को सेंटरिक सर्क्लर अरीमेंट बहुत ही important है एक्जाम में पूछी जाते हैं को सेंटरिक पूछे जाने लगे तो बहुत important है हमारे exam point of view से और थोड़ा सा इनकी strategies को follow करना की किस तरीके से strategy के according इसको solve किया जा सकते है pattern के according वो सब discuss करेंगे क्वेशन आपके साथ डिसकस करेंगे याँ पर एक पूरी सब्सक्राइब करेंगे किस तरीके साथ अपने approach में develop कर सकते हैं अगर चैनल पर नहीं है subscribe करना ना भूले bell icon press कर लिजेगा तक जो भी latest videos है वो आपसे miss not ठीक है चलिए start करते है इसको यह question है हमारे पस there are eight boys अच्छे इसमें gender भी है centric circular tables but not necessary in the same order the circular tables are such that one small one is small and the second is large with small inside the larger one मतलब इस circular table एक छोटी circular table है smaller है और एक larger है जो smaller है वो inside में है किसके large इस तरीके से ठीक है और कितने eight boys eight बैठे है तो person sitting on the outer circle facing the center जो outer वाले circle में बैठे है वो center की तरफ फेस कर रहे है हैं and the person facing in the person sitting on the inner circular table are facing outside the center और जो बीच में बैठे है वो भार की तरफ फेस कर रहे है यानिके outside बेस कर रहे है so in this way the boys are facing the girls and vice versa जो boys है वो girls को face कर रहे है because the boys are sitting in the larger one and the girls are sitting in the smaller one मतलब इस तरीके से जो हमारा normal arrangement बनता है वो ही arrangement है बस इसमें आप हैक सामयद आप है ने हैं दोसरकल है को संट्रिक्स और जो अंदर की तरफ face किये हैं वो कर रहे हैं जो अंदर की तरफ वाले सरकल में वो बाहर की तर चुल पुल्सेंवें हमारे बाहरवाले सरक्र में वो अंदर की तरह है इस तरीके से उन्होंने एक दूसरे को फेस किया हुआ है इन पर्संट है ठीक है समझ गया आरेज्मेंट किस तरह का है दो केस बना कर से लेंगे दो केस बना लेते हैं फड़ा पट से है वान टू थ्री फॉर फाइव जिक्स सेवन एट नाइं टें एलेवन त्वेल थर्टीं फॉर्टीं फिफ्टीं इस तरीके से उन्होंने फेस किया हुआ है जली बनाना स्टार्ट करते हैं ए सिटिंग सेकेंट दे लेफ्ट ऑफ बी अच्छा बी से कुछ और रिलेटर है त करनेक्टिंग है चीज़े तो इसी से स्टार्ट कर लेते हैं तो कि रेखाए कैरी अ सिटिंग सेकेंट फूर्ट वम Called IV अ chemical ऑर यह किसमेर आउटर सर्कल मेर आउटर सर्कल में ए से एच तक के परसन्त है और इनर सेइसे अध्रिग्रमाभ वह नहीं चांटे तो B मानने जहें यहाँ है तो A is sitting second to the left of B B यहाँ है A is sitting second to the left of B ठीक है 2 person sit between B and D दो person बैठे हैं किसके B और D की बीट में तो दो person एक बार इधर के जरफ रख लेते हैं D एक बार इधर के जरफ रख लेते हैं ठीक है आगे चलते हैं D faces the one who sits immediate left of W D जिसको face करता है वो किसके immediate left में है W के तो मानने जहें D इसको face कर रहा है तो यह immediate left में किसके जाएगा W यहाँ जाएगा D इसको face कर रहा है तो immediate left में W के जाएगा ठीक है वो भार के दरफ face कर रहा है तो उनका left हमारे left और उस तरीके से आप देखना है किस तरीके से ठीक है आगे चलते हैं कह लिखा है Q sit third to the right of W तो W के 1, 2, 3 कौन बटा है Q W के 1, 2, 3 कौन बटा है Q आगे चलते हैं The number of persons sit between W and Q when counted from the left right of W is same as A and E W के जब right से count करेंगे तो 2% के बाद कौन है Q इधर 2% के बाद Q है तो A और A और E में भी दो ही person होंगे ठीक है W के right से count करा तो यहाँ पर इसके भी क्या होंगे Q sit third to the right of W हाँ तो 2 person इनके बीच में होंगे right की तरफ और इसमें भी 2 person इनके बीच में होंगे तो A और E में भी कितने person होंगे 2 person होंगे यहाँ पर जितने person के बीच में है इतने इनके बीच में तो first case में देखे तो 2 person के बाद इधर भी जगा खाली है first case first के बाद इधर भी जगा खाली है दो के बाद तो वहाँ पर तो दो chance बन रहे हैं अभी उसमें नहीं रखते हैं second में देखें तो इधर की तरफ दो के बाद D है तो इधर की तरफ इसको put कर लेगे अभी first case में नहीं रखा second case में पर रखी लिए आगे चलते हैं C neither sits adjacent to A E nor A and faces S C नहीं A के बरावर में नहीं E के बरावर में है तो अभी वहाँ पर देखो जा रहा है वहाँ पर तो E की position नहीं आई है तो C की काफ़ सारी position में जागी case number 1 में but case number 2 में अगर में देखो ये position भी cancel हो रही है A के बरावर है ये position भी ये position भी बच्ची के बले एक position उस पर मैं C को रख दूँगा और C के सामने कौन है S ठीक है इस case में थोड़ा सा आगे बढ़र रहो उसमें चेक कर लेना क्योंकि means level है तो यहां पर timing का इतना problem नहीं है still अगर हो जाता है तो अच्छी बात है वो जीज one person sit between S and U और S और U के बिच में इधर यदर W है तो इधर U हो जाएगा ठीक है the number of person sit between S and W when counted from the side have a minimum number of person S or W के बिच में उधर की तरफ से देखने है minimum number of person है तो S के आप right से देखो क्योंकि हापे minimum है कितने है one यह किसके बराबर है इस two less than one जो है two less than है तो मतब three हो गया किसके बिच में S और V के बीच में और V A के सामने नहीं S और V के बिच में कितने परसन है तीन परसन है तीन में तो ब्रुकुल ठीक सामने आ जाएगा क्योंकि एट परसन का आरेजमेंट है तो कौन आ जाएगा यहां पर V आ जाए ठीक है ऑटमेटिक लिए आगे हो अगर तो अगर बाइख पर सेके बाह 59 अश्रिज का फिर अगर डर जाएगा तो इसका बार की इधर आप तो आपर Άल पर तो नहीं आ पाएग का यान मुझे यहां रखना होगा और P के second to the right form बन जाएगा R बन जाएगा अंदर के तरफ के वहले एक परसन बचा है कौन P Q R S T बचा है T मैं नहीं हां रख लिए ठीक है जी फेसिस जी नीदर फेसिस P नौर W जी नहीं P के सामने है और नहीं W के सामने है तो P के सामने जो डी है W के सामने हाँ पर नहीं आएगा जी तो जी के लिए दो के सामने है बचे है A और एक के बरावर में F sits second to the right of the one who faces P जो P को face करता है उसके second to the right कौन है F है तो P को face करने वाला D है inside face है इसका right इदर के तरफ यहाँ पर कौन आ जाएगा F आ जाएगा यहाँ पर F आया तो G यहाँ पर आ जाएगा और एक परसंट बचा है कौन प्रिलिम्स में नहीं पूचीज है ठीक है तो यह था इसमें I hope आपको समझ में आया होगा और first case आप चेक करने की जरद भी नहीं है छोड़ दो उसको क्योंकि हमारा second से बले ठीक है आज के लिए भोजाया चीज़े देखी जा रहे है कि एक case continue कर रहे है तो बन जा रहा है और अगर दुनों के साथ में लेकर चल रहे है एक time पर आगे में स्टार्टिंग में तो लेकर चलो लेकिन बीच में ऐसा लगी किसी में ज्यादा आगे बढ़ता है statements कम है comparatively number of statements कम है तो उसमें आप आगे बढ़ जा ताकि आपको help जाए ठीक है guys यह था इस वीडियो में ब banking exam related जैसे कि अभी SBA clerk का भी notification आगया है तो सब भी वीडियो सभी classes सब कुछ आपको यह पर मिल जाएगा चैनल को subscribe परना विल्कुन न भूले बेल आइकन भी प्रेस के लिजेगा ताकि जो भी latest videos है वह आप से मिसना so thank you for watching this video guys have a good day